आप सबको नमश्कार हिरम चुपाठी का और सबको बहुत बदाई रक्षा बंधन के फिरेज भी आपके नमश्कार का तरीका विश्क ने काओं से मुझ रहा है या उत्य प्रदेश से हैं तो कहें न कहें चीजें तो रहते ही जी बहुत ये बहुत हमारे लिए बहुत खुशी की बात है हमारी शुरुवात जो है सिरा सियम साब से हो रही है और सियम सामने इसका मुखरत किया फिल्म का क्लैपिंग किया बहुत सारी शुपकामनाई दी हमारी फिल्म के लिए तो किस तरह की कहानी है बन्दा नवाज में? सर एक बन्दा है जो जिसको बुरी तरह से नवाजा जाता है एक्चुली हमेशा रहा है कि नवाज एक सही अर्थ को दिया जाता था भाई आपने इस चीज को बहुत अच्छे से नवाजा है लेकिन यहाँ थोड़ा से उस चीज को बिपरीथ है उल्टा है यहाँ नवाजा तो जाता है लेकिन चीज़ें अच्छी नहीं होती हैं उसके साथ बहुत सारी चीज़ें हैं देरे देरे हमारी आप मुलाकात होती रहे कि आप लोगों से शेयर करती रहे हूं कहानी आप मुझे लगता है कि यह बहुत अलग इंटर्नाशनल लेबल की फिल्म है मैंने बहुत सारी हिंदी फिल्में देखी अपकोर्स मैं जुड़ा हूं तो बहुत सारी चीजे नॉलिज रखता हूं हिंदी फिल्मों के बारे में मुझे नहीं लगता कि इस तरह से कहानी पर कोई आस्तर काम हुआ है इस डिफिरेंट लाइक अंटच स्टोरी जिसको बोल सकते है नयापन नहीं बात बहुत कुछ तो नहीं लेकिन इतना जरूर बदा सकता हूं कि देखने मज़ा आएगा फिल्म को एक आज देखा जाए तो पूरा वर्ड एक टरिरिजम से जूच रहा है लड़ रहा है उसी के एक छोटा सा मुद्दा है जो हमने उठाया है कि किस तरह से एक एजुकेटेट हमेशा दो तरह के लोग रहें देखम अच्छा आदमी बुरा आदमी तो ये बुरा आदमी अच्छा आदमियों को किस तरह से गुमराह किया जा रहा है कैसे उनको यूज किया जा रहा किस तरह से उन्हें अपनी शर्टों पर मजबूर किया जा रहा है यही हमारी कहानी है तो देश भक्ति भी इस फिल्म में है, बंदा नवाब में? सर, देश भक्ति है सर, देश भक्ति भी है इसमें और जब नवाज और देश इस सब बात आयेगी तो बहुत सारी चीज़ें फिर निकल के आयेगी बाहर, बहुत इंटरेस्टिंग फिल्म है नवाज इसकी बात करें, कहीं ने कहीं एक मुश्लिम शब्द निकलता है और नवाज इसम बड़ा शब्द है, बड़ा इसकार्च भी होता है तो क्या कहानी हिंदू-मुश्मियां किसी धर्म को लेकर रखी गई है? नहीं से किसी धर्म को लेके हमने बिल्कुल इसमें कोई बात नहीं है कि हम किसी धर्म को लेके कोई नमुद्दा है नूँको अच्छाई है नूँके लिए बुरा है एक हम फिल्म मना रेक एक मैसेज है यह स्टूरी है जो सब के लिए हर कौम के लिए हर धर्म के लिए फिल्म है यूवाओं के लिए क्या धिया रखा है आपने कोई फिल्म है Actually हमारी ये फिल्म जो है इवाओं के लिए ही है कि आज तरह आज के दिन में क्यों उस तरह से गुमराह हो जाते हैं उनको मैं आपको शुरू में एक छीज बताया है कि दो तरह के लोग हैं बुरे लोग, अच्छे लोगों को किस तरह से गुमराह कर रहे हैं, घुमा रहे हैं अपनी शर्तों पे किसी चीज के लोगे लालेच में आजकल के बच्चे बहुत सा दुख कब होता है कि जब educated बच्चे बहुत सारी निउस पढ़ने को देखनों को मिलता है कि पढ़े लिखे बच्चे जब उनको कोई मिलता है दस्तरह से बात को इसकी बातों माके उनकी तरह बनने की कोशिच करता है, काम करता है तो बड़ा दुख होता है सब्सक्राइब अब बच्च पो मेंचन गजी क्या इस्तार काष्ट है फिल्म लिए आपके लाओ कर वह रिष्टार काष्ट है सर काफी लोग है अभी हमारी एक्चली पुरी कहानी है नमाज की तो हम नमाज मतलब है है रमत्रिपाथि तो हम यहां से शुरुआत हो गई फिल्म की हमारी फिल्म चलती रहेगे कास्टिंग चलती रहेगी लोग आते रहेंगे आपको यह फिल्म कहानी है सर एक्चली देखा जाया तो हमारे बहुत बड़ी बात है हमारे जो अर्जुन भाई है हमारे आज 10-12 साल की दोस्ती है तो यह दोस्ती का तुफा बोल सकते हैं भाई क प्यार बोल सकते हैं ये एक्चुली ये फिल्म मारे हमारी कमाई है शायद दस सालों की हमारी कमाई है ये हमारे रिष्टों की इस से पहले उनके साथ काम नहीं किया हूँ लेकिन हर जगे हमारे साथ कंधा मिला के खड़े थे हर जगे उनके साथ कंधा मिला के खड़े थे हर ज लुक बहुत काफे एक चीदी सालों से मुझा सोच रखे थे कि यह यह लुक चाहिए मुझे यह दो तीन महीनों से हम लोग इस पर काम कर रहे हैं डाड़ी पे बहुत सारी सस्पेंस है जो धीरे धीरे खुलेगा अच्छा लोकेशन क्या हों रहे हैं? लोकेशन यह है पुरा महारास्ट अपना लोकेशन हो पूरी महारास्ट हम शूट कर रहे हैं और सबसे कमाल और अच्छी बात है को पूरी फिल्म लाइक 90% फिल्म हम पूरा महारास्ट में कर रहे हैं रोड के लाइक जैसे कि अब फिल्म की बात की जाया आपने डेलिधागा चीफ मिनिस्टर भी आया है, पॉर्ण करने के लिए, तो फिल्म कहीं ना कहीं ऐसा तो नहीं कोई अन्यता भी दिखाई देया आप इसको कोई पाइटे का इसमें कुछ दिखाया है आपने, कुछ इसको इसको भी है, क कभी अगर मिला तो इस सब्सक्राइब करने काम करने का मौका मिला है पहली बार कर रहा हूं लेकिन अब ऐसा है कि हम साल में एक फिल्म जरूर करेंगे हर साल आप से पूछा यहां कौन से फ्लेवर में ताम करने जादा पतन करेंगे तो अब आक्टर के लिए बताना बड़ा मुश्रिल होगा क्योंकि मैं हर जीवन जीना चाहता हूं एक जीवन में कभी राजा बनना चाहता हूं कभी बहुत सारे रंग जो है हर रंग को मैं देखना च चाहते हैं कि यहां मुझे सच अच्छा नवास जो कर रहा हूं मैं वाव सीयों जी को बहुत बहुत धन्यवाद है उन्होंने हम जैसी लोगों साथ खड़े हो गये और बहुत इज़त दिया बड़ा सम्मान दिया और बहुत सारी दुआएं दिया और इन्होंने मतलब यहा आपने पूछा है अच्छली हमारे फिल्म में गाना ही नहीं है क्योंकि मुझे नहीं लगता ऐसे फिल्मों में गाने की जगह है यह होनी चाहिए बहुत डिफ्रेंस स्टूरी मैं बताया ने शायद हिंदी फिल्मों में ऐसे फिल्मों पर काम बहुत कम हुआ है ऐसे स्टू ड्रामा दिखेगा लेकिन रोमांस नहीं दिखेगा कुछ अपनी स्टोरी बताई याव इससे पहले आपने प्राइब आपने वाले प्रजेक्ट में कौन कौन से हैं सर मैंने थेटर से हूँ कई सार मैं थेटर किया हूँ मुमई शहर में बहुत सारी बहुत सारा टाइम दिया हूँ अब बृमेरी एक फिल्म डिलीज पहर था हो थी खाम्याज़ा जो अक्टूवर में रिलीज हो रहे हैं पी-विया रिलीज कर रहे हैं और ये दूसरी फिल्म है खामियाजा में किस तरह रहून था था है? खामियाजा में भी एक एक अच्छी बहुत मज़िदार वाली बात है कि मिलता जलता ओभी कहीं कहीं ऐसे ही था एक आम आदमी के स्टोरी थी कि वो लखनों कर रहने वाला यू उत्यपरदेश कर रहने वाला बंदा होता है और गुजरात आता है गुजरात कुछ परिष्टितियों में इस तरह पड़े जाता है कि वह उसको निकलते निकलते पुरी जिन्दगी निकल जाती लेकिर वो नहीं निकल पाता आपके नाम से फिल्म बंद गई आपका करेक्टर भी नवास का है बहुत बड़ी दिम्यदारी आपके ऊपर है कि तरी तैयारी तो ये है कि आजकल मुझे नीद बहुत कम आते है दिमाग में जब कुछ चीज चलने लगता है, तो सोचते सोचते कब सुबह हो जाती है कि पता ने चलता, तैयारियां ये है अच्छा और दो इनकी फिल्म जब आपको पताओं इस फिल्म जब आप देखेंगे तो आपको कहीं इस बात बिख का दुख नहीं होगा क्यार इसमें गाने क्यों नहीं है बलकि इस बात की खुशी होगी कि यार इसमें ऐसी चीज नहीं है जो हमें थोड़ा सा कहानी से भटकना पड़े यह इस तरह से स्टूरी है कि कहीं जरूरत ही नहीं पड़ी कि गाना उसमें डाला जा इस बारे में लेकर हमारी discussion हुई मैं राइटर साब से, डेक्टर साब से, लेकिन सबका decision एक ही था नहीं यार, जगह ही कही हमारे पास नहीं है, लेकिन हो सकता है, शायद हम अभी सोच रहे हैं से, इस background में कुछ गाने रखें, शायद में भी, not sure. Thank you sir, बहुत बहुत शुक्रिया, मेरा राम रंजू साइकलोनी है, मैं इस मुवी का राइटर हूँ, और हाली में हमारे जो है, मुख्यकलाकार हे रंजी ने जैसे की आपको पहले से हिंट दे दिया है, तो इसको continue करते हुए, मैं आपको बताना चाहूँगा, basically being a writer, मैंने इसक पेंड कैसे किया, basically बंदानवाज एक subject है, जिसे काफी पहले से research किये हुए, कई सारे researchable points जो थे, मेरे पास exclusive points थे, उनमें से एक point को base करके design की गई है, So what is it actually, मैं आपको बताना चाहूँगा, बंदानवाज basically जिसे central point को orient करके बनाई गई है, वो है basically terrorism, पर इछान इंटर्नल part, इंटर्नल face of terrorism, जो पहली बार इस तरीके की कुछ content को orient करके को movie बनाई जा रही है, अच्छा, जैसे जैसे अभी हाली में समाज में काफी बदला हुआ है, या हो रहा है, या development हो रहा है, ठीकि उसी तरीके से internally या externally रूप से terrorism organization जो भी है, international level पर वो भी develop कर रहे हैं, और किस तरीके से develop कर रहे हैं, इसका result है direct, output के रूप में, पूरी दुनिया को देखनी और जहलनी पड़ रही है, सो उसे खतम करने के लिए definitely हर country के जो responsible personalities है, वो कटीवध है, वो definitely वो तो दिखनी उसकी results भी दिख रहे हैं, अच्छा, first time हम इस तरह के terrorism organization या terrorism जिसे कहते हैं हम, उनकी internal structure पे कैसे किस तरीके से वो अपने आगे-आगे के predecessors को recruit करते हैं, through the way, किस तरीके की way अपनाते हैं, यह अपने आप में एक अच्छूट point है, जो जिसे हम untouched कहते हैं, सो इसे हम centralized करके इस कहानी को develop किये हैं, और कहानी point को कहानी में convert करने के बाद, इसके बारे में सबसे पहले मेरे जो एक perfect visionary director थे, और जुन राज जी, उनसे मैंने discuss किया, उनको definitely अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा, और उन्होंने green signal दिया कहानी को, और आगे बढ़ाने के लिए, तो कहानी फिलाल complete है, और उनके साथ बाकी आगे के जो portions के काम final touch देने के लिए, वो चालू है, इसके पहले आपके project कौन सी film में, अपकी कहानी को कौन सी film में फिल्माय गया है, इससे पहले दखिए, निरबाउट पिछले 25 साल से as a writer में यहां काम कर रहा हूँ, सुराग C. C.I.D. सक्तिमान्ष कोई है, थ्रिलर अटेन समय निरबाउट 24 सेरियल साहं, डॉन अलड़ी आज राइटर, छे मूवी कम्प्लीट हो चुकी है, इसमें से हाली में एक down of the exit मूवी IRE के साथ रिलीज हूई है, और आगे मेरी आने वाली मूवी बरेली टाइम्स भी रिलीज इसको है, और G.E. के साथ और भी कई कम्पनियों के साथ मेरी आगे के मूवी चालू है, प्रोजेक्स भी चालू है, इसमें जो कहानी है, बिल्कुल आजमी तरीके से फिल्माई जाएगी, तो क्या कहने चाहेगी है? जी, ये हार्ड कोर मडनाई इस तरीके से इसको बनाया जा रहा है, और एक्चुली क्या होता है, मैरे डियर बाउट, पचीस साल के राइटिंग केरियर में मैं बहुत कम ऐसे लोगों से मिला हूँ, जो प्रॉपर और पॉर्फेक्ट तरीके से एक हीरे को परक पाए, कहने क इसे लिए तो हम नरमली तरीके से बहुत सारे ऐसे गहरी बातों को आम तरीके से कह जाते हैं, उसे पकड़ने वाले भी नहीं पकड़ पाते हैं, नहीं पकड़ने वाले उसे जज़ कर जाते हैं, इसलिए मैंने पहले कहा कि इतने सारे डिरेक्टरों के साथ काम करने के जिस तरीके से और जुन राज जीन ने पकड़ लिया और समझा तो यह मेरे लिए एक लोकी पॉइंट था और मैंने उनसे अपनी इच्छा जाहिर की कि इस पर हम मुवी बना सकते हैं इंटरनल स्ट्रक्चर टररीजिम का जो आज तक सीनेमा में दिखाया नहीं गया चाहिए यहां से लेकर हलीवड तक तो एक्चुली टररीजिम पर इसे पहले भी मुवी बनी है और आगे भी बनती रहेंगी सो नया क्या है डिफिनेटली आज भी जूड़े हुए प्रड़ासंसे जब और जुन जी ने मुझे यह बात पहले पूछा की वाट इज निव इन द मूवी क्या है फ्रेश क्या है क्या ओडियांस को मिलेगी तो मैंने उन से यही बताया कि अभी तक आउटपूट रेजर्ट और इरॉप्शन के बारे में टेररीजिम की इस तरह के रूप के बारे में मूवी में दिखाया गया है और इंटर्नल स्ट्रक्चर रिक्रूइट्मेंट के बारे में कोई मूवी नहीं बनी है इस पर मैंने कुछ वर्काउट किया है मैंने उनको सुनाया और डेफिनेटली उनको उन्होंने यह अप्रिसियेट किया और रेजल्ट आज आज आपके सामने है कहीने कहीन खचिरी मूवी भी बड़ी बड़ी फिल्म है जिस तरह के आपका इस्टोरी आइडिया आपने बताया है देखे लग रहा है कि बड़ी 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 फिल्म होगी है जी देखिये मैं तो राइटर हो डेफिनेटली एक अच्छा स्क्रीप्ट अच्छी सीनेमा के लिए जनेरेट करना ये मेरा फरज होता है बाकी आगे बड़ेट पर जो है अब ये डिरेक्टर प्रड्यूसर साहवर जुन राज जी वो डीसी संब लेंगे और डेफिनेटली उन्होंने कुछ सोचा होगा इस तरह के एक अनबिलीवेबल आइडिया पर काम करने के लिए जितनी बजेट के रिक्वार्मेंट होती है इतनी फुल्फिल कर पाना में भी पॉसिबल वो उसके लिए जो है पहले से ही अलड़ी थे कैपबल थे सो इलिए उन्होंने इसलिए इस पर हट डाला इस तुमें के लिए क्या शुप करना है आपकी दर्सकों से क्या करना चाहेंगे मैं डेफिनेटल दिखी क्या है दर्सकों से मुझे बहुत ज्यादा इस बारे में और यहां ओपन करने क्या बताने की जरूरत नहीं है माउथ पॉबलिसिटी अपने आप में एक वेपन एक हतियार अगर चार जाते हैं देखने तो डेफिनेटल वही उनी की रेस्पंस उनी के रेजल्ट और उनी की बातें चालीस तक और फिर चारहजार तक पहुंच जाती है मैंने अपने हिस्से की महनत तो कर दी अब आगे मैं डेफिनेटल एक उमीद रखता हूं और जुम सर से कि वो भी बाकी अपने हिस्से की जो महनत है वो भी अगर जिस तरीके से मैंने इमेजिन किया वो रेजल्ट वो द देखते हैं तो डेफिनेटली ओडियांस अपने आप इस पर अपने अप्रिसियेशन दिखा ही देगी